ऊंची उड़ान में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं पंच प्रयाग के बारे में। प्रयाग शब्द का मतलब नदियों के संगम से होता है, मतलब जिस स्थल पर दो या दो से अधिक नदियां मिलती हैं उस स्थल को हम प्रयाग कहते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण प्रयागराज पूर्व में इलाहाबाद की त्रिवेणी संगम है, क्योंकि यहाँ गंगा, यमुना और अदृश्य हो चुकी सरस्वती तीन नदियों का संगम होता है, इसलिए इस स्थल को प्रयाग बोला जाता है। पंच प्रयाग का संदर्भ उत्तराखंड राज्य से है। उत्तराखंड में पांच ऐसे स्थल हैं जहां पर नदियों का संगम हुआ है। इन्हीं पांच स्थलों को पंच प्रयाग के नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड में ही बद्रीनाथ के संतोपथ नामक स्थान से दो नदियां निकलती हैं, एक तरफ से धौलीगंगा और दूसरी तरफ से विष्णु गंगा। यह दोनों नदियां जिस स्थल पर मिलती हैं उसे विष्णुप्रयाग कहते हैं। विष्णुप्रयाग के बाद यह नदी अलकनंदा नाम से जानी जाती है और जब अलकनंदा आगे बढ़ती है तो इसमें मंदाकिनी नदी मिलती है, उस स्थान को नंदप्रयाग कहा जाता है। इसके बाद नदी और आगे बढ़ती है तो इसमें पिंडर नदी मिलती है, उस स्थान को कर्णप्रयाग कहा जाता है। अब केदारनाथ से एक नदी निकलती है जिसका नाम मंदाकिनी नदी है। मंदाकिनी नदी आकर यहाँ से अलकनंदा में मिल जाती है और जहाँ मिलती है उस स्थान को रुद्रप्रयाग कहते हैं। इस रूट में अलकनंदा बहुत गहरी होती है, इस कारण इसका नाम नहीं बदला जाता है। अब उत्तराखंड के उत्तरकाशी जिले में गंगोत्री स्थान जो गोमुख है से भागीरथी नदी निकलती है। उत्तराखंड के लोग मुख्य रूप से इसे गंगा मानते हैं। अब भागीरथी नदी आगे जाकर अलकनंदा में मिलती है, जिस स्थान पर यह मिलती है उसे देवप्रयाग कहते हैं और यह काफ़ी धार्मिक स्थल भी माना जाता है। यहाँ पर दोनों की गहराई बराबर होती है, इसी कारण इस नदी का नाम बदलकर गंगा हो जाता है। देवप्रयाग के बाद यहाँ गंगा के नाम से ये नदी बहती है। इस तरह उत्तराखंड की कई सारी नदियां मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं। गंगा नदी पर स्थित कुल पांच प्रयाग स्थल हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं और धार्मिक रूप से भी बहुत ज़्यादा महत्व रखते हैं। तो आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।